गोरिल्ला पड़ा आराम कर रहा था कि उसे किसी के रोने की आवाज आई। उसने चारों तरफ देखा तो कोई नहीं था। तभी उसकी नजर नदी में बह रहे एक बच्चे पर पड़ी। बच्चा अकेला था और रो रहा था। गोरिल्ला ने उस बच्चे को नदी से बाहर निकाल लिया और अपने साथ जंगल में ले आया। उसने बच्चे को खाने के लिए दिया तो बच्चा चुप हो गया। अब बच्चे की भूख शांत हो गई थी और वो खेलने लगा। उसे खेलता देख गोरिल्ला बहुत खुश हुआ। जंगल में एक बच्चे को देखकर और जानवर भी उसके पास आने लगे। सबको जैसे एक काम मिल गया था। हर कोई बच्चे के साथ खेलना चाहता था। जेबरा ने उसे अपनी पीठ पर बैठाकर घुमाया। हिरण और बारह सिंघा उसके साथ साथ चले कि कहीं बच्चा गिर न जाए। बच्चा आराम से खेल रहा था और सब उसका ध्यान रख रहे थे। तभी अचानक वहां एक सियार आ जाता है और बच्चे को खाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी गोरिल्ला उसके सामने आ जाता है और सियार को मार मार कर भगा देता है।